हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari Job News. ये 1 मई 2020 के इंपॉर्टेंट current affairs क्वेश्चंस हैं, आपके एग्जामिनेशन में काम आएंगे और इसका PDF अवेलेबल है, वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है नोट्स के साथ है PDF, या आप वीडियो खत्म होने से ठीक पहले मेरे बगल में डाउनलोड का लिंक आ जाएगा तो वहाँ से भी आप ले सकते हो PDF. पहला क्वेश्चन लेते हैं, किस देश के प्रधानमंत्री मिखाइल मिशुस्तिन को Covid 19 पॉजिटिव पाया गया जिसके बाद वो पद से हट गए? इसका आंसर होगा रूस, रसिया। ओके, देखिए रूस में CoronaVirus का दायरा लगातार बढ़ता जा रहा है। अगर आंकड़े की बात करें तो 30 अप्रैल यानी कल तक कोरोना पॉजिटिव की संख्या वहाँ 1 लाख को पार कर गई और मरने वालों की संख्या 1000 से ज़्यादा है। तो मिखाइल मिशुस्तिन जो जनवरी में ही वहाँ के प्राइम मिनिस्टर बने थे रूस के, तो उनको Covid 19 पॉजिटिव पाया गया, CoronaVirus का पॉजिटिव पाया गया, तो उसके बाद वो पीएम पद से हट रहे हैं, उन्होंने ऐसा ऐलान किया और उनकी जगह कार्यकारी पीएम यानी एग्जीक्यूटिव प्राइम मिनिस्टर बनाया गया है आंद्रे बेलूसोव को। ओके, और प्रेसिडेंट पुतिन ने इसको मंजूर कर लिया है और उनको एग्जीक्यूटिव प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाएगा कार्यकारी। देखिए इससे पहले British prime minister Boris Johnson भी पॉजिटिव पाए गए थे, बाद में हॉस्पिटल गए, हालांकि वो ठीक हो गए और वापस उन्होंने प्राइम मिनिस्टर का काम जो है ऑफिस में शुरू कर दिया है। अगला क्वेश्चन जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपकी दिलचस्पी भी होगी इसमें, एक्टर ऋषि कपूर का 30 अप्रैल 2020 को निधन हो गया, तो किस तरह के कैंसर से जूझ रहे थे, किस तरह के कैंसर की वजह से उनकी डेथ हुई है? इसका आंसर होगा Leukemia. ओके, वो 67 ईयर के थे और मुंबई में हॉस्पिटल में उनकी डेथ हुई है। चेस्ट इन्फेक्शन, सांस लेने में दिक्कत, बुखार के कारण 29 अप्रैल को उनको अस्पताल में भर्ती कराया गया था और अगले ही दिन 30 अप्रैल को उनका निधन हो गया। और वो Leukemia बीमारी से यानी कैंसर से वो 2 साल से जूझ रहे थे, अमेरिका में उनका इलाज भी चल रहा था, बाद में वो लौट आए थे। तो क्या है ये Leukemia? देखिए ये एक तरह का blood cancer है जो कि शरीर में वाइट ब्लड सेल्स की संख्या में बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी कर देता है और शरीर को चलाने के लिए खून चाहिए और खून में होते हैं ये सारे ब्लड सेल्स अलग-अलग तरह के। ओके, तो आसान भाषा में कहूँ तो ब्लड सेल जो है वो अच्छे भी होते हैं और ख़राब भी होते हैं। तो ख़राब ब्लड सेल जब बढ़ने लगते हैं तो Leukemia होता है, ये कैंसर होता है। देखिए अगर आप पूरी तरह समझना चाहते हैं तो आप जानते ही हैं कि ब्लड में सेल्स होते हैं कई तरह के, जैसे वाइट ब्लड सेल्स होते हैं जो कि संक्रामक रोगों से लड़ता है, कोई इन्फेक्शन होता है तो उससे लड़ता है, पूरी बॉडी के इम्यून सिस्टम का एक बहुत बड़ा हिस्सा होता है। दूसरा होता है रेड ब्लड सेल्स यानी आरबीसी, जो कि ऑक्सीजन का वहन करता है, ऑक्सीजन ले जाता है अलग-अलग हिस्से में बॉडी के।
ओके, रेड ब्लड सेल्स। और तीसरा होता है प्लेटलेट्स, जो कि ब्लड के थक्के को बनने से रोकता है। तो Leukemia जो कैंसर है उसमें ख़ास तौर पे वाइट ब्लड सेल्स जो है वो प्रभावित होते हैं, इन्फेक्टेड होते हैं, उनको प्रॉब्लम हो जाती है। और ये वाइट ब्लड सेल्स जो हैं रेड ब्लड सेल्स पर हावी हो जाती हैं और शरीर के स्वस्थ रहने में जो अहम भूमिका निभाता है प्लेटलेट्स, उस पर भी वर्चस्व हासिल कर लेता है। और वाइट ब्लड सेल्स इतना ज़्यादा मात्रा में हो जाता है कि शरीर के दूसरे अंगों में भी दिक्कत होने लगती है। और ये, ये जो कैंसर है वो बोन मैरो पर भी असर डालता है। बोन मैरो मतलब जो एक हड्डियाँ होती हैं, ख़ास तौर पे जांघ की बड़ी हड्डियों में पाया जाता है, जो कि सेमी सॉलिड टिश्यू होता है। ओके, और बोन मैरो हर दिन करोड़ों की संख्या में नए ब्लड सेल्स बनाता है, जिसमें ज़्यादातर रेड ब्लड सेल्स होते हैं। लेकिन Leukemia होने के कारण क्या होता है कि शरीर में ज़रूरत से ज़्यादा वाइट ब्लड सेल्स यानी डब्ल्यूबीसी बनने लगते हैं। और ये जो वाइट ब्लड सेल्स होता है वो इन्फेक्टेड, वो उस तरीके से नहीं लड़ पाता है जैसे समान ब्लड सेल्स लड़ते हैं। ओके, तो बोन मैरो में दिक्कत की वजह से ही जो स्वस्थ ब्लड सेल हैं वो ठीक से नहीं बन पाते। फिर हीमोग्लोबिन और प्लेटलेट्स की मात्रा कम होने लगती है। खराब ब्लड सेल्स जो हैं धीरे-धीरे शरीर के दूसरे हिस्से को भी प्रभावित करने लगते हैं और बहुत ज़्यादा संख्या होने पर वाइट ब्लड सेल्स की ये शरीर के दूसरे अंगों के काम करने के तरीके पर असर डालता है। और एक वक्त ऐसा आता है जब शरीर में ऑक्सीजन की आपूर्ति के लिए पर्याप्त रेड ब्लड सेल्स यानी आरबीसी नहीं रह जाता है और जो प्लेटलेट्स होते हैं वो भी ब्लड को जमने से नहीं रोक पाते हैं। तो इसकी वजह से बहुत सारी दिक्कतें हो जाती हैं। तो कैसे होती है ये बीमारी, ये Leukemia cancer? ज़्यादातर उनकी होती है जिनकी फैमिली हिस्ट्री होती है इस बीमारी की। इसके साथ साथ स्मोकिंग करने के कारण भी Leukemia का खतरा बढ़ जाता है। इलाज क्या है? तो ट्रीटमेंट के दौरान कीमोथेरेपी, रेडिएशन थेरेपी होता है, स्टेम सेल ट्रांसप्लांट होता है जिसे बोन मैरो ट्रांसप्लांट भी कहा जाता है। तो ये बोन मैरो ट्रांसप्लांट जो है वो ऋषि कपूर का भी हुआ था अमेरिका में, न्यूयॉर्क में। ओके, और लेकिन उनका ये एक तरह से बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं रहा। तो ये बात थी Leukemia के बारे में। ओके, और इस बहाने आपने बहुत सारी चीज़ों को भी जाना, रेड ब्लड सेल्स कैसे काम करते हैं, क्या होता है, जो कि आपके एग्जामिनेशन में काम आता है। कल मैं जब इरफान खान के बीमारी के बारे में बता रहा था तो कुछ लोगों ने कमेंट किए कि इतनी ज़्यादा डिटेल हमें एग्जामिनेशन में ज़रूरत नहीं पड़ती है, आपने क्यों बताया। भाई मेरे, आपको इन ब्लड्स के बारे में तो जानना चाहिए ना। तो ये सब रिवाइज हो रहा है आपका। बैन मैरो, बोन मैरो कहाँ पर है वो आपका रिवाइज हो रहा है जो मैंने बताया आपको। इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आता है बायो में। तो आप इसको इस तरीके से लीजिए कि आपकी जो जानकारी है वो रिवाइज हो रही है। अगर जानकारी नहीं है तो आपको ये नई जानकारी मिल रही है। ओके, मुझे लगता है आप समझ रहे होंगे।
आ, दोस्तों आपको आगे बता दूं ऋषि कपूर के बारे में कि उनकी जो पहली फिल्म थी वो मेरा नाम जोकर था। आ, आ, बाल कलाकार के रूप में उन्होंने उसमें भूमिका निभाई थी 1970 में, और बार बाद में वो बड़े होकर बॉबी फिल्म से अपना बेहतरीन करियर को आगे बढ़ाया था। आखिरी फिल्म कौन थी? शर्मा जी नमकीन, जिसकी शूटिंग चल रही थी और अब इसको फिर से शूट किया जाएगा। तो ऋषि कपूर का निधन 30 अप्रैल को हुआ और उससे ठीक एक दिन पहले 29 अप्रैल को इरफान खान जो बेहतरीन अभिनेता हैं उनका भी निधन हुआ न्यूरो इंडोक्राइन ट्यूमर की वजह से, वो भी एक कैंसर है, उसके बारे में मैंने कल बताया था जैसे मैंने पहले बताया। और ऋषि कपूर और इरफान खान की एक फिल्म थी डी डे, उसमें दोनों साथ आए थे, 2013 में वो रिलीज हुई थी। तो इस तरह के भी क्वेश्चन हो सकते हैं कि दोनों की मिली जुली जिसमें एक साथ भूमिका निभाई वो कौन सी फिल्म थी, तो डी डे। ओके, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। ये वीडियो पसंद आ रहा हो लाइक बटन जरूर दबाना और अपने तमाम दोस्तों को जरूर शेयर करना व्हाट्सएप पर, टेलीग्राम पर वगैरह वगैरह पर। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र यानी यूनाइटेड नेशंस में भारत के अस्थायी प्रतिनिधि यानी यूएन एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया? आंसर होगा टी एस तिरुमूर्ति। ओके, 29 अप्रैल को देखिए वहाँ पर उनको नियुक्त किया गया है अस्थायी प्रतिनिधि के रूप में। चेन्नई के रहने वाले हैं और वर्तमान में विदेश मंत्रालय में सचिव के तौर पर काम कर रहे हैं। ओके, और उन्होंने किसकी जगह ली है? तो सैयद अकबरुद्दीन की जगह ली है, जो 4 साल पहले वहाँ पर अस्थायी प्रतिनिधि के रूप में नियुक्त हुए थे। तो यूएन में ये अस्थायी प्रतिनिधि होता क्या है, परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव या कहें तो यूएन एम्बेसडर। देखिए यूएन के जितने मेंबर कंट्री है उन सब का डिप्लोमेटिक मिशन होता है वहाँ पर, ओके, टीम होती है। तो उस टीम को जो हेड करता है उसको ये परमानेंट प्रतिनिधि कहते हैं, ओके, अस्थायी प्रतिनिधि कहते हैं। और उनका दफ्तर अमेरिका के न्यूयॉर्क सिटी में होता है, यूएन बिल्डिंग में। तो संयुक्त राष्ट्र के महासचिव अभी कौन है, आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय सतर्कता आयोग यानी सेंट्रल विजिलेंस कमीशन में सतर्कता आयुक्त यानी विजिलेंस कमिश्नर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है अभी हाल ही में? इसका आंसर होगा सुरेश एन पटेल। ओके, वो मशहूर बैंकर हैं और केंद्रीय सतर्कता आयोग जो है वो भ्रष्टाचारी रोधी निगरानी संस्था है और इन्होंने जिनको नियुक्ति की गई है 29 अप्रैल को शपथ ग्रहण की। किसने शपथ दिलाई? तो सीवीसी ने शपथ दिलाई है। केंद्रीय सतर्कता आयुक्त संजय कोठारी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू ये किया है। ओके, और इनकी नियुक्ति जो है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता वाले उच्चाधिकार प्राप्त समिति ने फरवरी में ही कर दिया था।
पटेल को, और अब उन्होंने शपथ ले ली है, ठीक है। और वो 2015 में आंध्रा बैंक के एमडी और सीईओ रह चुके हैं। उनका कार्यकाल दो साल से ज़्यादा का होगा। तो सवाल उठता है कि क्या होता है सतर्कता आयुक्त? ओके, देखिए सेंट्रल विजिलेंस कमीशन में एक होता है सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर जो बॉस होता है, ओके, और उनके अंडर में दो विजिलेंस कमिश्नर होते हैं। तो एक की नियुक्ति अभी हुई है और एक पहले से हैं शरद कुमार, ठीक है, आप समझ गए होंगे। अगला क्वेश्चन लेते हैं, पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड का अंतरिम एमडी और सीईओ किसे बनाया गया है? एंट्रीम, इसका आंसर होगा नीरज व्यास, ओके, और ये उनतीस अप्रैल को इसकी घोषणा की गई है। उनकी नियुक्ति संजय गुप्ता की जगह पर हुई है, जिनका कार्यकाल चार मई को समाप्त हो गया है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, आयुष्मान भारत दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा तीस अप्रैल। देखिए इसी दिन योजना की शुरुआत हुई थी और इसका ऑफिशियल नाम है प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, पीएम जय, ओके। इसके तहत एक बहुत बड़ी आबादी को आ, हर साल पाँच लाख रुपए तक का स्वास्थ्य बीमा आ, मिलता है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, चार देशों के नए राजदूत बनाए गए हैं, उनके बारे में है। क्वेश्चन होगा, केंद्र सरकार ने स्लोवेनिया में भारत का राजदूत किसे नियुक्त किया है? इंडिया का एम्बेसडर। इसका आंसर होगा नम्रता एस कुमार, ठीक है, उनको नियुक्त किया गया है, केंद्र सरकार ने किया है। और स्लोवेनिया के बारे में जानिए, ये यूरोपीय देश है और इसकी सीमा हंगरी, इटली, क्रोएशिया और ऑस्ट्रिया से लगती है। कैपिटल है जुबलजाना, ओके, मुद्रा है यूरो और राष्ट्रपति हैं बोरुत पहोर। और हाँ, आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि 2019 का इंपॉर्टेंट current affairs अवेलेबल है, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में विद नोट्स है, तो डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने ऑस्ट्रेलिया में भारत का राजदूत किसे नियुक्त किया है? नया राजदूत। आंसर होगा जयदीप मजूमदार, ओके, इनको नियुक्त किया गया है। ऑस्ट्रेलिया ये भी यूरोपीय देश है, इसकी सीमा Germany, Italy, Switzerland, Slovenia, Hungary इससे मिलता है, ओके, मिलती है सीमा। और राजधानी क्या है? वियना, मुद्रा है यूरो और राष्ट्रपति हैं हेंज फिशर। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने कतर में भारत का राजदूत किसे नियुक्त किया है? कतर में। इसका आंसर होगा दीपक मित्तल। दीपक मित्तल को नियुक्त किया गया है। कतर जो है वो अरब देश है और इसकी कैपिटल दोहा है, राजधानी। मुद्रा है कतर रियाल और वहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं, बहुत लंबा नाम है, शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज़ अल थानी, लंबा नाम है इसका। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने बहरीन में भारत का राजदूत किसे नियुक्त किया है? आंसर होगा इसका पीयूष श्रीवास्तव। बहरीन ये अरब देश है और इसके किंग हैं हमद बिन ईसा अल खलीफा। राजधानी क्या है? मनामा। मुद्रा है बहरीन दिनार।
अगला क्वेश्चन है, इंटरनेशनल जैज डे कब मनाया जाता है? आंसर होगा इसका 30 अप्रैल। तो क्या है ये जैज? देखिए ये पश्चिम सभ्यता की एक संगीत विधा है, म्यूजिक है, जिसकी शुरुआत जो है 19वीं से 20वीं शताब्दी के बीच में हुई थी। अमेरिका, दक्षिण अफ्रीका जैसे देशों में काफ़ी लोकप्रिय है और ये इसका इम्पोर्टेंट जो इंस्ट्रूमेंट है वो सैक्सोफोन है। ओके, और ये दिवस यूनेस्को द्वारा घोषित है। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। इसका PDF मेरे बगल में लिंक आ गया है, क्लिक कीजिए डाउनलोड का और डाउनलोड कर लीजिए PDF नोट्स के साथ। और वैसे मैंने डिस्क्रिप्शन में भी नोट्स का और PDF वो दे दिया, हमने लिंक दे दिया, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और हाँ, अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करना, साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलना। कल मॉर्निंग को मिलेंगे।